हेलो गाइस आज हम बात करेंगे रियल मी नार्जो 50 प्रो 5G के बारे में और इस फोन का बैटरी प्रोब्लम को लेकर गाइस मैंने जब से फोन का सौप्टेयर अपडेट किया है तब से फोन का बैटरी प्रोब्लम जल्दी से जल्दी खतम हो जाता है तो गाइस वीडियो को सबसे पहले आपका जो फोन के अंदर जितनी भी आपके अंदर होते हैं मतलब ब्लूटूथ वाइफाई और लोकेशन आप यूज नहीं करते हो करेंटली तब अक सिर्फ ऑन ही रख देते हो ऐसे छोड़ देते हो और रखके तो भी गाइस इससे आपका बैटरी काफी द्रेन होता है तो अब अब करेंटली आप जितनी मतलब कोई भी जैसे ओन रहते हो जैसे और यूज नहीं कर रहे हो तो इसको सब कुछ बंत रख सकते हो जैसे आपने नेक बैंट यूज किया है मतलब ब्लूटूथ श्पिकर बगर यूज किया है फोन का सेटिंग में आपका ओपिन कर जाना है और आपडेट करते हो गाइस अपको ओपिन करना है और आपको क्लिक करना है और आपकी पास ओन रहेगा इसको आप कर दिजी यह आपको करने से आपका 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 और आपका घ्राटा हो आपका अपको एफेक्ट पर था है तो फिर इससे आपको बंद एक को में सिंटियूस्ली देख लएकी को तब से मोजी देख सकते हो अपको फोन के अंदर और सेटिंग डूझना है घाइस तो फिर काईस या बैंतरी सैटिंग डूढना को औरतलब आप स्क्रॉल करते की簡िकर होगे को नहीं पराना को già वी अपसे 5 एक सेंफिर के अंदर 25 मिलता है आप सर्च कर सकते हो आपको जोभी सेटिंग Cabak है कर सकते हो ने सामने अपर कर करके दिखा रहा堆 कई तेक सकते हो तो चाजों के हैं दो दान चार्जिंग की आया है जो मैं तक बैट्री पर्फोमेंस बिलकुल अच्छे से चल रहा है दोर दिन हो चुके गाइस आप लास्ट चार्जिंग की होए तो फिर गाइस देख सकतो आभी तक फोन चल रहा है अब भी आभी तक 17 आवर्स 55 मिनिट चलने के लिए रेडी है मेरे फोन तो फिर गाइस देख सकतो काफी इंप्रूमेंट मिलती है गाइ है फिर आपको सेफ पावर में आपको क्लिक करना होगा आपके जितनी भी बैकड्राउंस में आपको मतलब यूस करता होगा मतलब यूस करता होगा तो फिर जीरो में आपको शो करेंगा कितनी आप मतलब यूस कर रहा है आपका बैटरी तो फिर गाइस इसमें आप मोश्ट सेटिंग देख सकते होंगे फॉर्ट देख सकते हो सभी मेरा बंद है और घिपएस बगर सबकुछ बंद आप यह पेस्परफॉमेंस मोट मिल जाता है कि सबसे बरी बात आपको यह स्मार्ट परफॉमेंस मोडी अन रखना आप no performance mode को मत on रखिए इसमें बैटरी तो जरूर इंप्रूब होई लेकिन आपको performance नहीं तो फिर गाइस आप no performance mode में जब भी आपको performance की जरूबत होगी आप आपको phone बहुत ही slow काम करेगा इसलिए smart performance mode को ही on रखिए तो फिर गाइस में खुद on रखता हूं smart performance mode फोन खुद ही handle कर लेता सबी situations तो फिर गाइस आप आपको battery यूजिंग से जा सकते हो और देख सकते हो कौन सा third party apps आप currently phone का battery ज्यादा से ज्यादा consume कर रहा है तो फिर गाइस आपका यह से notice कर सकते हो मतलब इस जब भी आपका फोन का बैटरी ज्यादा से ज्यादा consume कर रहा है उसका आप बैग्राउंड का मतलब क्लियर क्रेश्ट कर सकते हो अनिस्टॉल करके फिर सी इस्टॉल कर सकते हो बाइस बगर आ जाए तो फिर इससे भी काफी आपका phone बहुत ही ड्रेन हो जाता आप 13% आपका phone का मतलब space खाली रहना चाहिए तो फिर इससे क्या तम काफी load पर जाता है जब भी आपका phone का storage फूल हो जाता है इसलिए 30% आपका phone का storage खाली रहना चाहिए तो फिर गाइस process management देख सकते background में कोई भी apps नहीं है recent button में RAM में कोई भी apps नहीं है मैं आपको live करके आपका सामने गाइस आपका मेरा RAM को यूज किया जा रहा है और मुझे पता भी नहीं है तो फिर गाइस background में जितनी भी apps चल रहे होंगे सब कुछ एप background में data करेंगे चैनल को जरू subscribe और like जरू कर दिजिए तो फिर गाइस end of process में click करके मतलब end all कर सकते हो कैसे करना आपको डिप्थ क्लीन डिप्थ क्लीन नामके option आ रहा होगा आपको यह पर डिप्थ क्लीन कर दिजिए थर्ट पार्टी सिस्टेम आप जितनी भी आपका फोन के background में मतलब data खाता होगा और